Hello guys, good morning, welcome back to my YouTube channel. तो आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो गाइस ये सुबह अभी बच्चे स्कूल जा रहे हैं तो उनका मैं ब्रेकफास्ट रेडी कर रही हूँ। तो आज मैं कुछ इनको नया बना के दे रही हूँ। वैसे मैंने ये तो बना के अपने लिए तो खाया हुआ है, पर कई बार जैसे ब्रेड होता था, कई बार नहीं होता था। तो आज ब्रेड भी रखे थे, तो ये मैंने सूजी का पेस्ट बना लिया है। और सूजी का पेस्ट मैंने इसको एक तरफ लगा के ब्रेड पे और इस पर तवे पे इसको डाल दिया है घी लगा के हल्का सा। और ऐसे ही मैंने इसके ऊपर की साइड भी ये पेस्ट को ऐसे फैला के अच्छे से पतली लेयर लगानी है बिल्कुल, तो मैंने बिल्कुल पतली लेयर लगाई थी। और इसको ब्रेड पे ऐसे चारों तरफ लगा देना है अच्छे से। और जब एक तरफ से हल्का सा सिक जाएगा तो मैं इसको पलट लूँगी। तो भाई मैंने इसमें कुछ नहीं डाला, वेजिटेबल तो बच्चे खाते ही नहीं है मेरे बच्चे, तो सिंपल ही है, इसमें को कुछ नहीं डाला मैंने, सिर्फ सेंधा नमक डाला है और चिली फ्लेक्स डाला है और काली मिर्च डाली है, तो बस यही डाला मैंने, इसमें और कोई मसाला ऐड नहीं किया है। तो भाई काफ़ी अच्छे बनते हैं ये भी, तो आप भी ट्राई करना। सिंपल सूजी के चिल्ले तो आपने भी खाए होंगे, और कभी ऐसे ब्रेड पे लगा के बना के देखना तो काफ़ी टेस्टी लगते हैं ये, तो बच्चों को भी काफ़ी पसंद आए ये। तो अभी देखो एक तरफ से ये सिक गया है तो मैंने इसको पलट लिया है, दूसरी तरफ से भी मैं इसको सेक लूँगी। और ये एक मैंने बना के रेडी रख लिया था पहले ही, तो ये देखो दोनों तरफ से ये सिक गया था, तो काफ़ी अच्छा था, टेस्टी।
तो गाइज़ आज है काशवी का स्कूल में फ़ंक्शन। ये ड्रेस मैंने दिखाई थी आपको, तो ये लहंगा, चुन्नी और ये चोली है उसकी, और ये नेकलेस है गले का, चोकर, टीका भी दिया है, इयररिंग्स भी है साथ में। तो इयररिंग्स का क्या है, मैंने इसमें लगा दिए हैं धागे, तो क्योंकि कान उसका एक छिदा हुआ है, एक नहीं छिदा हुआ, तो ये मैं कान पे ऐसे धागे के साथ बांध दूँगी। वैसे तो आएंगे नहीं कान में, तो मैंने इसलिए इसमें थ्रेड डाल दिया है। अब देखूँगी कैसे डालती हूँ उसको, पहनाते टाइम ही उसके कान के साइज़ का इसको करूँगी मैं। तो अभी उसको उठाती हूँ मैं, आज उसको जल्दी उठा रही हूँ क्योंकि टाइम लगाएगी वो, मेकअप वगैरह भी करना उसका। तो अभी चलो उठाते हैं और रेडी करके दिखाती हूँ आपको।
तो गाइस काशवी को मैंने उठा के उसको नहला दिया है और अभी मैंने उसको अभी सिर्फ ऊपर की जो चोली है उसकी कुर्ती है वो डाली है। तो अभी मैं इसका हेयर ड्रायर कर रही हूँ क्योंकि गीले बाल हैं और इसको क्या है पोनी बना के जानी थी, तो भाई इसकी चोटी करनी है, तो अब गीले बालों में वो अच्छी नहीं बनेगी और टीका भी लगाना है। तो मैंने इसको पहले बालों को थोड़ा सा ड्रायर किया ताकि ये सूख जाए और अच्छे से इसका हेयर स्टाइल बन पाए। और मैंने इसको अभी लहंगा भी डाल दिया है और मैंने सिर्फ इसको लोशन लगाया था पहले, जो ये डेली लगा के जाती है बॉडी लोशन, और सिर्फ इस पर मैंने कुछ नहीं किया, सिर्फ हल्का सा फेस पाउडर होता है जो वो लगाया था। और गालों पे जो है ब्लश के लिए मैंने हल्की सी लिपस्टिक से पिंक कलर की लिपस्टिक ली, उससे ही मैंने ब्लश लगा दिया था और आई शेडो भी मैंने इसी से ही कर दिया था और लिप्स पे भी। बिल्कुल लाइट मेकअप किया था मैंने और क्योंकि मैम ने बोला था बिल्कुल लाइट मेकअप करके भेजना है इसको तो मैंने ज़्यादा कुछ ऐसा लगाया नहीं था, सिर्फ जो लूज़ पाउडर आता है फेस पे वो ही लगाया है, लोशन लगाया और लूज़ पाउडर लगाया। और अब मैं लगा रही हूँ आज लाइनर। तो मैंने फ़र्स्ट टाइम काशवी को आई लाइनर लगाया है, इससे पहले कभी मैंने इसको लगाया नहीं था। और एक छोटी सी लगाई बिंदी। तो भाई अब काशवी का जो है मैं हेयर स्टाइल बना रही हूँ, बाल इसके सूख गए हैं तो इसको ये टीका लगा के जाना था। मैंने इसको टीके को पहले क्या पिनअप किया, तो बाल भी तो छोटे से ही है ना, तो बस मुश्किल हो रही थी इसको पिनअप करना और चोटी बना के जाना था। तो जो आगे जो टीका लगाया है, मैंने सोचा था ये इधर उधर ना होए, तो मैं इसमें सोच रही थी कि इसके आगे ना माथे पे डबल टेप आती है ना जो, वो लगा देती हूँ ताकि ये हिले ना, अपनी जगह पे रहे जहाँ पे मैंने लगाया इसको। तो अभी कुछ थोड़ा बहुत हिल रहा था ये, मैंने एक पिन और लगा दी थी इसको ऊपर से ही। और ये इसके बाल हटा के मैंने इसके टीके के नीचे लगा दी थी डबल टेप। तो अब इसका बिल्कुल भी टीका नहीं हिला, बिल्कुल जहाँ लगाया था वहीं की वहीं रहा। तो आप भी ट्राई करना। और ये जो कानों में है, अब मैंने धागे डाले थे, तो मैम ने भी बोला था कि ऊपर से ही इनको धागे के साथ हैंग कर देना, क्योंकि थोड़े हैवी भी थे तो बच्चों के कान में इतना हैवी डालना वैसे भी ठीक नहीं होता है। तो मैंने इसके कान के साइज़ का इसको थ्रेड को किया और मैंने भाई इसके कान में दोनों इयररिंग्स डाल दिए थे। एक बार बार छोटा बड़ा हो रहा था, पता नहीं एडजस्ट ही नहीं हो रहा था, थोड़ा लूज़ हो रहा था या कभी बिल्कुल ही टाइट हो जा रहा था। तो बस एक कान में मेरे को ज़्यादा ही टाइम लग गया था उसको एडजस्ट करने में और काफ़ी लेट भी हो चुकी थी। और काश भी पता नहीं क्या क्या करी, जल्दी जल्दी तैयार कर दो मम्मा। आज मैंने इसको जल्दी उठाया, इतना जल्दी उठाया, मुझे पता था क्योंकि लेट हो ही जाएंगे। और सच पूछो तो मैं काफ़ी लेट हो चुकी थी बहुत ज़्यादा आज।
तो गाइस काशवी रेडी हो गई है स्कूल ड्रेस में अपने। आज फंक्शन है इसका, स्कूल ड्रेस नहीं सॉरी, आज इसका फंक्शन है दशहरे का। तो काशवी रेडी है। तो फर्स्ट टाइम पहना भाई इसने ऐसा लुक। ओहो तेरे झुमके। तो भाई लेट हो चुके हैं काफ़ी, तो निकलते हैं गाइस, बाय बाय।
तो गाइस काशवी को मैं स्कूल में छोड़ आई हूँ और उसको स्कूल छोड़ने के बाद मैं अपना नहा धो के मैंने सबसे पहले लगाई जोत बत्ती। तो भाई मैंने अभी पूजा कर ली है, तो भाई आप भी दर्शन कर लीजिए मेरी माता रानी के। तो भाई मैंने जोत लगा ली है और भाई अब मैं बनाऊँगी चाय और पूजा मैंने कर ली है तो भाई अभी जो पति हैं वो भी सो रहे हैं, उनको भी उठाती हूँ और चाय बनाती हूँ मैं।
तो गाइस मैं अब रख लेती हूँ चाय और भाई पति भी घर पे हैं तो वो सो रहे थे अब तक तो मैंने अकेले ही पूजा कर ली क्योंकि वो रात को अपनी ड्यूटी पे गए थे तो अभी वो लेट आए थे रात को तो वो अभी सो रहे थे तो मैंने उठाया नहीं। तो बस अब मैंने पूजा कर ली है तो मैं अब चाय बना रही हूँ। तो गाइज़ मैंने अपनी चाय रख दी है और यहाँ मैं बना रही हूँ अप्पे, जो सुबह पेस्ट बचा था वो अभी हस्बैंड के लिए बना रही हूँ अप्पे, वो नाश्ते में ये कर लेंगे। और अभी चाय उबल रही है तो बस अब मैं तो चिप्स ही लूँगी थोड़े बहुत व्रत के और चाय बनने वाली है। मिलेंगे थोड़ी देर में।
और गाइज़ आज मैंने लंच में बनाए थे बच्चों के लिए पुलाव तो उसमें मैंने आज डाल दिए इसमें स्वीट कॉर्न, आलू, टमाटर। तो अभी कुछ और तो सब्ज़ी बच्चे वैसे ज़्यादा खाते भी नहीं है, स्वीट कॉर्न तो खा लेते हैं, आलू भी खा लेते हैं। तो आज मैंने कुछ नया ट्राई किया उनके लिए तो उनको काफ़ी पसंद आए और स्वीट कॉर्न डाल के भाई मैं तो खा नहीं सकती थी, मेरा फास्ट था, बाकी सबने खाए तो टेस्टी बताए थे काफ़ी। और गाइस लंच करने के बाद हमने किया था रेस्ट और रेस्ट करने के बाद आज शाम को सोचा कि चलो आज मार्केट चलते हैं, देखती हूँ मार्केट में क्या आया हुआ है कुछ नया करवा चौथ के लिए, क्योंकि ज़्यादातर shopping सब कर ही लेते हैं। मैंने सोचा कि कभी कुछ मैं टाइम पे जाऊँ लेने और कुछ मुझे मिले ना, कुछ पसंद ना आए, तो मैं मार्केट पहुँच गई थी। तो मैं कुछ रेडीमेड में ही देख रही हूँ, क्योंकि टेलर के पास भी ऐसा टाइम नहीं होता कुछ कि सिलवा लें, और आजकल रेडीमेड भी काफ़ी अच्छी ड्रेसें आ जाती हैं। तो बस मैं वही देख रही हूँ, पसंद कर रही हूँ, देखती हूँ कुछ पसंद आता है नहीं आता है। तो मैंने कहा अभी तो काफ़ी दिन है, अगर पसंद भी नहीं आएगा तो कहीं और तो ट्राई कर लेंगे कम से कम। तो बस वही देख रहे हैं गाइस, shopping स्टार्ट कर दी है मैंने करवा चौथ की। तो गाइज़ हमें तो चाहे कुछ मिला हो या ना मिला हो, कुछ पसंद आया नहीं आया, पर काशवी को वहाँ चाय ज़रूर मिल गई थी पीने के लिए। तो गाइज़ बस ये अपनी चाय एंजॉय कर रही है। मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में।